हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो बच्चों आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो क्लास नाइन्थ की मैथ से number system का एक्सरसाइज 1.1 से क्वेश्चन नंबर 4 है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि इस क्वेश्चन के क्या आंसर होंगे, आप बस ध्यान से देखिए। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे question number 4, state whether the following statement are true और false. ठीक है, give reasons for your answer. तो हमें ये क्वेश्चन दिया गया है, ये एक क्वेश्चन, ये एक क्वेश्चन, ये। तो इन क्वेश्चन को बताना है कि ये जो क्वेश्चन दिए गए हैं इनका आंसर ट्रू है या false है। और ट्रू false बताने के बाद में इनका रीजन भी देना है कि क्यों false है या फिर क्यों ट्रू है। ठीक है, पहला क्वेश्चन है हमारे पास, every natural number is a whole number. जितने भी natural number होते हैं क्या वो whole number होते हैं? तो इससे पहले मैं आप लोगों से पूछूँगा कि whole number क्या होते हैं और natural number क्या होते हैं। जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में बताइए। तो जिसको जिसको पता है वही बताएँगे, जिसको नहीं पता है वो देख सकते हैं। ठीक है, देखो जो whole number होता है उसमें क्या होता है कि जीरो भी होता है, वन भी होता है, टू भी होता है और इस प्रकार के नंबर्स होते हैं। यानी कि whole number consist every counting number with zero. तो whole number में जीरो भी होता है और काउंटिंग नंबर भी होते हैं। काउंटिंग नंबर को ही natural number कहते हैं। यानी कि ये जो वन से लेकर के इधर है, one two three four five six seven eight जितने भी पॉजिटिव नंबर हैं वो सभी natural number हैं। तो यस, जो natural number होता है वो सभी whole number में आता है। तो वी कैन राइट ट्रू। क्या लिखेंगे हम इसे? True. Reason, because the set of whole number contain, contain all the natural numbers. ठीक है, तो यहाँ पर देखो कंटेन का मतलब होता है शामिल होता है या होता है। तो जितने भी whole number होते हैं उसके सेट में सारे natural number होते हैं। तो यहाँ पे लिखा गया because the set of whole numbers contain all the natural numbers. Whole number के सेट में सभी natural number आते हैं, तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा? ट्रू होगा। अब बढ़ते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरे क्वेश्चन में पूछा गया है every integer is a whole number. देखो अगर हम नंबर लाइन बनाएँ, इंटीजर को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो मान लो ये हमारा जीरो है, ठीक है, इधर पॉजिटिव वन, पॉजिटिव टू, पॉजिटिव थ्री, इधर minus one, minus two, minus three, इस प्रकार के नंबर आएँगे। तो देखो इंटीजर में नेगेटिव नंबर भी होते हैं, पॉजिटिव नंबर भी होते हैं और जीरो भी होता है। तो यहां से लेकर के यहां तक तो whole number होते हैं, ठीक, लेकिन इधर वाले whole number नहीं होते, नेगेटिव इंटीजर्स जो होते हैं वो whole number नहीं होते। तो इसका आंसर होगा false. आंसर क्या होगा? False. Reason, because all negative integer numbers are not whole number, are not whole number. ठीक है, जितने भी नेगेटिव इंटीजर नंबर्स होते हैं वो सभी whole number नहीं होते, इसलिए क्या होगा कि ये स्टेटमेंट false हो जाएगा। अब जो लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास, every rational number is a whole number, तो नहीं, ये आंसर भी गलत है, false है। क्यों बताता हूं, देखो जो rational number होता है उसे आप p अपान q के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो, where q is not equal to zero। तो p अपान q के फॉर्म का मतलब होता है three by two, four by five, minus seven by two, plus four by seven. तो ये सभी नंबर जो होते हैं ये सभी rational number होते हैं, और whole number जो होता है वो होता है 0 1 2 3। तो ये वाले जितने भी नंबर हैं ये whole number तो हो ही नहीं सकते, तो इसलिए एवरी rational number है वो whole number नहीं हो सकता। क्या चीज? Every rational number is not a whole number. तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा? False, because three upon two, four upon seven, minus three by five are not whole number. ठीक है, तो फिर से मैं एक बार रिपीट कर देता हूं, every natural number is a whole number, yes true हो जाएगा हमारा answer, because the set of whole number contain all the natural numbers. Second question है every integer is a whole number, false, because all negative integer numbers are not whole number. ठीक है, लास्ट वाला है हमारा every rational number is a whole number, false, because three by two, four by seven, minus three by five, इस प्रकार के कोई भी नंबर ले लीजिए आर नॉट whole number. ठीक है, तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।